ग्रह शनी का नाम आते ही लोग घवरा जाते हैं और एस्ट्रलाजर्ज ने शनी को इतना बुरा बना रखा है कि पूछिये मत तेरा ढहिया चल रहा है, साड़े सती चल रही है तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा होगा, वैसा होगा शनी है क्या, शनी एक न्याय प्रियग रह है उसे किसी भी प्रकार का अंजस्टिस पसंद नहीं शनी मेहनत करवाता है जो कर्म आपने किये, शनी आपको वैसा ही परिनाम देगा जैसे भी कर्म आप कर रहे हो शनी उच्च का है, नीच का है, किस भाव में बैठा है, कहां बैठा है कोई फरक नहीं पड़ता आपके यदि कर्म अच्छे हैं, आप कर्म अच्छा कर रहे हैं तो शनी किसी भी तरह से नुकसान नहीं देगा शनी नुकसान केवल उन लोगों को देता है, जो किसी से न्याई नहीं करते किसी का विर्थ का पैसा मार लिया किसी का विर्थ का जो पैसा है, वो रोक लिया किसी की पेमेंट रोक ली, किसी को काम का, जितना उसने काम किया उतना उसको पैसे नहीं दिये, किसी भी तरह का अन्याई किया तो शनी जो है वो तंग करता है यदि आप शनी की समस्या से जूज रहे हैं या किसी भी प्रकार से शनी की दशा अंदर दशा चल रही है या धाया या साड़े सती तो आप अगर यदी किसी तरह से कोई भी परशानी में है पहला नियम तो ये अपनाईए और ये समझिए कि आज के बाद ये धारना पाल लीजिए अपने अंदर इस चीज़ को डाल लीजिए कि आपने किसी का गलत नहीं करना कैसे भी हो किसी के लिए गलत भावना नहीं रखने और किसी का गलत नहीं करना जो जो चीज डिजर्व करता है मान लीजे किसी इंपलॉई क्योंकि शनी जो है साक्षात इंप्लाई हैं आपके घर में जितने सर्वेंट्स हैं जितने भी इंप्लाई आपके पास काम करते हैं वो साक्षात शनी का सुरूप है वो जितनी मेहनत कर रहे हैं उन्हें उतना पैसा दीजिए ऐसा नहीं कि उनकी मेहनत से कम का दीजिए जैसे ही करते हैं शनी के प्रभाव अपने आप ठीक होना शुरू हो जाते हैं और साथ ही पश्चिम दिशा जो वेस्ट दिशा है जो वेस्ट डारेक्शन है वो शनी को गवन करती है वेस्ट साथ वेस्ट का सेकेंड पार्ट वेस्ट पूरा और वेस्ट नौर्फ वेस्ट का फर्स पार्ट जो है वो प्लैनेट शनी गवन करता है यदि आप ये नियम अपनाते हैं कि आप किसी का गलत नहीं कर रहे हैं किसी का बुरा नहीं कर रहे तो शनी पहली बातों की गलत प्रभाव देगा ही नहीं अब यदि फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है कोई अर्चन आ रही है तो अब आप क्या करेंगे भगवान हनुमान जी की हनुमान जी की एक पिच्चर हनुमान जी की हनुमान जी की ये प्रतिमा अगर आप exactly west direction में west direction में golden frame में यदि लगाते हैं तो शनी के कोई अगर दु पाए करते हैं तो पस्चिम दिशा में जो शनी की दिशा है वहां जैसे ही हनुमान जी स्थापित करते हैं तो आपको शनी किसी भी तरह से परिशान करना बंद कर देता है कोई भी दिक्कत नहीं आती